नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की एक नई वीडियो में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। मैं बहरहाल बहुत ज़्यादा ठीक नहीं हूँ, फिर भी बहुत सवाल बहुत सारे हैं आप लोगों के और जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो समझने की कोशिश करेंगे कि अगर बहुत सारे लोगों का रिस्पांस नहीं आ पाता है तो थोड़ा वेट करेंगे। बहरहाल मैं रिस्पांस करता हूँ। Instagram पे अगर आप लोग चाहें तो बात कर सकते हैं, ज़्यादा बेटर होता है Instagram. Photoshop CS3 मैंने विंडोज़ 10 में इंस्टॉल किया है और इसमें कंटिन्यू ट्यूटोरियल लेके आऊँगा और मैं समझाना ये चाहता हूँ और क्या बताना चाह रहा हूँ और क्या है ये, इस चीज़ को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर सारा मैकेनिज़्म बनाया है। इधर पे फिल्टर पे देखेंगे, यहाँ पर कोई फिल्टर एक्सटर्नल सोर्स से डाउनलोड किए हुए नहीं है। एक्सटर्नल सोर्स क्या होता है? कोई कंपनी, प्राइवेट कंपनी हो या प्राइवेट कंपनी के अलावा कोई जिस सॉफ्टवेयर ने बनाया है वो अलग कंपनी, वही कंपनी या फिर कोई दूसरी कंपनियां उसके एडिशनल फीचर्स वाले सॉफ्टवेयर वन टू क्लिक में दें, वो वाली चीज़ जो है फिल्टर बनाती है। एडोब कंपनी के अलावा भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो कि बनाती हैं इन चीज़ों को। तो ये चीज़ है, तो वो कैसे इंस्टॉल करते हैं, एक्सटर्नल सोर्स से डाउनलोड कैसे करते हैं, ये तो मैंने आपको नहीं बताया है और ना ही वो बताऊंगा। ये सारे पेड सॉफ्टवेयर होते हैं सभी अलग-अलग कंपनियों के। मैं बहरहाल इनका यूज़ करता हूँ, तो कैसे इंस्टॉल करता हूँ उसका मैकेनिज्म बता देता हूँ। अगर चाहिए आपको तो Instagram में आके बात कर लेना, मैं बता दूंगा कि क्या मैकेनिज्म है, कितने का पड़ेगा, कैसे कैसे क्या होगा, सारी चीज़ें। यहाँ से अभी फ़िलहाल इसमें कोई भी फिल्टर शो नहीं हो रहा है, इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। दोबारा एक बार मैं इसको ओपन करा लेता हूँ, ठीक है, इस सॉफ्टवेयर को। तो वापस देख लेंगे, यहाँ पर नहीं है कुछ भी, ठीक है। तो इसको मैं बैक कर लिया। यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर देख रहे होंगे नेट इमेज का, इस सॉफ्टवेयर को मैं रन कराता हूँ, ओपन कराऊंगा जैसे ही। ये चाइनीज़ लैंग्वेज में है सॉफ्टवेयर और लैंग्वेज से बहुत ज़्यादा फर्क तो पड़ता ही है, लेकिन ज़रूरी नहीं है यहाँ पर उस वो सब मैटर नहीं करता। ये सब चल रहा है, थोड़ा सा म्यूज़िक चला था उसको मैं म्यूट कर दूंगा और यहाँ से इधर पे एडवांस मोड में क्लिक करके इसको एडिट कर दूंगा। ये इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। अब बची हैं ये तीन फाइलें और ये इसके अंदर पे नेट इमेज का मटेरियल है। इन चारों फाइलों को, पांचों फाइलों को कॉपी कर लेते हैं और इसको कॉपी कर लेने के बाद में आपको इधर सी ड्राइव जो होता है वहाँ पर ढूंढना है प्रोग्राम फोल्डर, प्रोग्राम फाइल वाला फोल्डर। ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे 2021 भी अवेलेबल है मेरे पास, लेकिन मैं 2021 में डालना चाहता हूँ। CS3 32 bit का है, इसलिए 86 वाले प्रोग्राम फाइल में जाएंगे। एडोब के अंदर में ढूंढेंगे CS3 का पूरा फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखना है आपको, प्रोग्राम फाइल दो मिलेगी। पहले इसमें देखते हैं हम, इसमें है क्या, नहीं, 2021 वाला है। तो फिर वापस हम आ जाएंगे यहाँ और इसमें ढूंढेंगे, ठीक है। तो इसमें CS3 है, ये वाला CS3 इसके अंदर मिल जाएगा मुझे ऐसा उम्मीद है। तो इसके अंदर जाता हूँ और यहाँ से प्लगइन का एक फोल्डर दिख रहा होगा आपको, इसमें क्लिक करना और इसके अंदर फिल्टर दिख रहे हैं। तो ये फिल्टर ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट आए हुए हैं, यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, ठीक है।
ये पेस्ट कर दिया और अब काम हो चुका है। इसको यहाँ से बैक कर देता हूँ मैं। अब इसको मैं ओपन कराता हूँ सॉफ्टवेयर को। अब जैसे ही ओपन कराऊंगा यहाँ से देखेंगे आप ये फिल्टर्स आ गए, 1 2 3 4 5 फिल्टर्स आ गए, 1 2 3 और 1 4 फिल्टर्स आ गए हैं। इसके अंदर डबल रहते हैं, बहुत बार हो जाता है ऐसा कि डबल मिल जाते हैं, पर अभी नहीं मिल रहे हैं फिलहाल, कोई बात नहीं। आ, कोई फाइल छूट गई होगी मेरे से शायद। अब यहाँ से देख लेंगे इसको, चल रहा है नहीं चल रहा है, ये सक्सेसफुली काम कर रहा है, ठीक है। और दूसरे सॉफ्टवेयर चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, ये भी चल रहे हैं, मतलब सारे सारे सॉफ्टवेयर चल रहे हैं। तो देखा आपने कितना आसान था इंस्टॉल करना सॉफ्टवेयर को। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को चीज़ें पसंद आई होगी। बार बार मैं इसको क्लोज ओपन करके इसलिए दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि सॉफ्टवेयर कम्प्लीटली काम ऐसे करते हैं। तो इंस्टॉल करने का मेथड ये है। ये सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के बाद यूज़ करने का तरीका आपको मैंने वीडियोज़ में बताया हुआ है। नहीं समझ में आएगा, आने वाले समय पर मैं इसका यूज़ बताऊंगा। ये जो है काफ़ी ज़्यादा फिनिशिंग और कम समय में बेहतर काम करने के लिए सुविधा प्रोवाइड करते हैं, जो कि काफ़ी बेहतर ऑप्शन है। और शायद से कोई अगर दिक्कत होगी तो आप मुझे पूछ सकते हैं Instagram पे आके, मैं आपको बता दूंगा। और इसे बाय करना चाहते हो तो भी Instagram पे आ जाओ, मैं बता दूंगा कितने में कैसे मिलेगा, कम्प्लीटली क्या है और सिंगल सिंगल प्राइजेस क्या होते हैं। तो बाकी बस उम्मीद है कि आप सभी लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। थोड़ा सा टेक रिलेटेड है, लेकिन ये जो है आपको चीज़ें समझने में आसानी होगी कि फ़ोटोग्राफी में, स्टूडियो में सॉफ्टवेयर कैसे काम करते हैं। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you, धन्यवाद, जय भीम।